अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो आज हम लोग एक और वीडियो dharmalive जो कि एबीपी नेटवर्क का एक चैनल है उसके ऊपर में गौतम खट्टर का एक वीडियो है, उस पर रिएक्ट करेंगे। और इसका हेडिंग में ये लोग लिख के रखे कि जो Allah को ना माने वो Kaafir. अब वो क्या बोल रहे हैं, क्या बकवास फैला रहे हैं इस वीडियो में, तो उस पर रिएक्ट इंशाअल्लाह हम लोग करते हैं।
तो ये कैसा धर्म है भाई, जो केवल Allah को माने और Quran पे माने वो तो अच्छा, जो ना माने उसको तुम गर्दन काटने को कहते हो।
तो ये पहला पॉइंट है उनका कि जो Allah को माने वो ठीक है और जो नहीं उस पर गर्दन काटने को बोल रहे हो। ये अजीब बात है कि वही लोग जो जिजिया पे सवाल करते हैं, जो ये बोलते हैं कि गैर मुस्लिम से जिजिया लिया जाता है, वो ये हमसे अब सवाल कर, ये सवाल करते हैं, वो ये भी फैलाते हैं साथ ही साथ में कि गैर मुस्लिम को मार देने को, Kaafir को मार देने को बोलता है। अगर हम मार ही देंगे तो जिजिया मुर्दा से लेंगे जा करके, मरे हुए शख्स से जिजिया लिया जाता है। और मेरा ये चैलेंज है गौतम खट्टर को भी और dharmalive को भी, दोनों को, वो आ सकते हैं, वो मुझे एक लाइन Quran से दिखाए कि जो ये कहता हो कि सारे नॉन मुस्लिम, सारे काफिरों को मार दो। चैलेंज ओपन है, वो आ सकते हैं। इवन इसके ऊपर में हम लोग डिबेट भी कर सकते हैं अगर वो चाहेंगे।
कातिलुल लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिरी वला युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु वला यदीनूना दीनल हक मिनल लज़ीना ऊतुल किताबा। ये Quran में ऐसा कह रहे हैं, तो ये कैसे धर्म होगा
अब ना रेफरेंस दिया ना उसका ट्रांसलेशन किया, बस ये Quran में ऐसा बोलते हैं और बस अरबी पढ़ दिया तो सोचा कि बस बहुत ही महान स्कॉलर है हम। Quran का ये सूरह तौबा है, सूरा नंबर 9 आयत नंबर 29 है, और इसके ऊपर में मैंने डिटेल रिप्लाई पहले भी दे दिया है कि ये आयत ये नहीं बोल रही कि जहाँ भी काफ जो Allah को नहीं मारे उसे गर्दन काट दो, या जो Allah Islam को नहीं मारे उसे मार डालो। ये आयत ये बोल रही है कि जो Islam को एक्नॉलेज नहीं करता और जो लोग उसको डिस्ट्रॉय करने के, जैसे कि मदीना में लोग डिस्ट्रॉय करने के लिए पड़े हुए थे, वो एक सिक्योरिटी थ्रेट थे। बहुत सारे स्टेट ऐसे थे जो रोमन एम्पायर थे या जो पर्शियन एम्पायर थे, वो सिक्योरिटी थ्रेट था इस्लामिक स्टेट के लिए। तो वहाँ पर उस बारे में बात हो रही है, ना कि ये बोल रहे Allah ताला कि सबको गला काट दो और सबको मार डालो। तो ये आयत बिल्कुल भी वो पॉइंट को प्रूफ नहीं कर रही, ये जो गौतम खट्टर बताने की कोशिश कर रहे हैं या जो गौतम खट्टर प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं।
कि अगर मेरे Allah ताला पर तुम नहीं मानते, यदि मेरे Quran पे नहीं मानते, मेरे मोहम्मद साहब पे नहीं मानते, तो मैं तुम्हारी हत्या कर दूंगा। ये धर्म है?
अब Quran कुछ और पढ़ा, ट्रांसलेशन अपने तरफ से कर दिया। दिस इज ब्लेटेंट लाई। ये झूठ है, सरासर झूठ है जो ये फैला रहे हैं चैनल बना करके और चैनल पे बैठ करके dharmalive लिख रहे चैनल का, जबकि धर्म का एक कैरेक्टरिस्टिक है सच बोलना, और ये झूठ फैला रहे हैं धर्म के नाम पे, अधर्म फैला रहे हैं और इसी तरीके से झूठ फैला रहे हैं अपने चैनल पे ये बैठ करके। ठीक है, ये ट्रांसलेशन बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि आयत कुछ और कॉन्टेक्स्ट में, आयत स्टेट्स की बात करी, आयत उन लोगों के बारे में बात करी जो कि Islam को एक्नॉलेज नहीं करते थे, उसको ये बोलते थे कि उसको ख़त्म कर देंगे हम लोग, इस्लामिक स्टेट को ख़त्म कर देंगे, तो उसके बारे में ये आयत बात कर रही है।
ये मार काट का धंधा है, ये धर्म नहीं हो सकता।
तो ये मार काट का धंधा है। ठीक है, मार काट अगर हम लोग देखेंगे तो अगर हम लोग देखेंगे तो मारकाट तो इवन हिंदू धर्म में अगर आप भगवत गीता पढ़िएगा तो उसमें आपको मिल जाएगा चैप्टर टू वर्स नंबर टू में, जब अर्जुन ये बोलते हैं कि मुझे लड़ना नहीं है अपने भाइयों से, तो कृष्ण बोलते हैं कि धर्म के लिए युद्ध करने से बढ़कर तुम्हारा और काम नहीं है, और इसलिए नपुंसक मत बनो, इंपॉर्टेंट मत बनो, उठो और खुद लड़ाई करो। चैप्टर टू वर्स नंबर टू में भगवत गीता में। तो मार काट इवन ये वेदास में भी आपको मिलेंगे। तो इसलिए लड़ाई करना अधर्म के खिलाफ, लड़ाई करना झूठ के खिलाफ, लड़ाई करना हिंसा करने वालों के खिलाफ, इवन आज के भी नेटो फोर्सेस जो होते हैं, जो यूएन है, उसका भी यही काम है। तो मार काट बोल करके आप किसी भी चीज़ को सही या गलत या रॉन्ग या फॉल्स में प्रूव नहीं कर सकते। अगर सिर्फ मार काट गलत है तो इवन हिंदू धर्म को भी हम लोग को गलत बोल देना होगा, क्योंकि उसमें भी यही चीज़ है, भगवत गीता और महाभारत और बहुत सारे और भी लाइन्स है।
सनातन धर्म क्या कहता है? सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। अयं निजः परो वैति गणनां लघुचेतसाम् उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुम्बकं संगच्छध्वं संवदध्वं संवो मनांसि जानतां देवा भागम यथा पूर्वे संजानानाम उपासते। आओ मिल करके रहो, एक ध्वज के नीचे रहो। ये प्रेम है, ये अपनत्व है, ये सौहार्द है।
तो इतना लंबा चौड़ा संस्कृत पढ़ के फिर यहाँ भी ट्रांसलेशन गोल कर दिया, क्योंकि इनके पास पता है रेफरेंसेस नहीं है। इनके पास एक रेफरेंस वसुदेव कुटुम्बकम जो ये बोल रहे हैं कि पूरी दुनिया एक ही फैमिली है, वो मिलता है महा उपनिषद का रेफरेंस है, जो कि ये मिलता है आपके हिंदू धर्म। लेकिन वही महा उपनिषद जो इंसान स्पिरिचुअली कनेक्टेड नहीं रहता उसको ओल्ड डोंकीज यानी बूढ़े गधे भी बोलते। और सनातन धर्म में सिर्फ यही नहीं है, बल्कि आपको जब सनातन धर्म का आप या हिंदू धर्म का मेंशन करें तो मनुस्मृति में जो कास्ट सिस्टम है उसको भी आपको मेंशन करना होगा। साथ ही साथ में अनार्य और उसी तरीके से दस्यु और उसी तरीके से मलेच्छ और उसी तरीके से वो कॉन्सेप्ट, वो चीज़ें जो आप बोलते हैं वो राक्षस और ये सारी चीज़ें जो आ, ये सत्यार्थ प्रकाश में भी मेंशन है, उसको भी आपको मेंशन करना होगा किस किस तरीके से फैमिली तो है लेकिन उसके बावजूद लोग अनार्य होते हैं, उसके बावजूद लोग दस्यु होते हैं, उसके बावजूद लोग मलेच्छ होते हैं, उसके बावजूद लोग जो होते हैं अलग अलग कैटेगरीज में होते हैं, जिसको राक्षस कैटेगरी और उसी तरीके से बुरे लोग भी बताया गया है। और कास्ट सिस्टम तो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है। तो इसलिए Quran में क्या ये नहीं, Quran में अगर गौतम खट्टर जी Quran पढ़ चुके हैं तो उसमें उनको ये नहीं मिला कि या अय्युहन्नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, ए इंसानों हमने तुम्हें एक माँ और एक बाप से पैदा किया। लेकिन उस आयत को छुपा करके, उस आयत को bayan नहीं करके वो दूसरे तरफ से एक ही आयत को बोल रहे हैं। तो ये सरासर झूठ, बकवास और बेबुनियाद है और ये डबल स्टैंडर्ड से जिस जो ये बैठ करके dharmalive पे फैला रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को आप लोग लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे उन लोगों तक जिन तक ये झूठा वीडियो पहुंचा होगा, ताकि जो सही मैसेज है, सही पैगाम है, सही इन्फॉर्मेशन वो उन तक पहुंच सके। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
हमारे चैनल IRPC india को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा सारा वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे।